Welcome to exam Sahpathi. आज के इस क्लास में सबसे पहले हम लोग देखेंगे 11 नवंबर 2022 के अपने Daily Current Affairs को। उसके बाद लास्ट सिक्स मंथ के कुछ इंपॉर्टेंट Current Events का रिवीजन करेंगे और लास्ट में static GK और GA के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को देखेंगे। तो अगर आप यहाँ पे पहली बार आए हैं तो यूट्यूब पे हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसके अलावा Telegram, Instagram और Facebook पर भी आप हमें Follow कर सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखते हैं 11 नवंबर 2022 के आज के अपने Current Affairs को। 11 और 12 नवंबर 2022 को पीएम गति शक्ति मल्टी मॉडल जलमार्ग शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ पर किया जाएगा? तो ये आयोजन किया जाएगा आपके वाराणसी में पीएम गति शक्ति मल्टी मॉडल जलमार्ग शिखर सम्मेलन का। अगला क्वेश्चन हमारा है 10 से 12 नवंबर 2022 तक टेलीमेडिसिन सोसाइटी ऑफ इंडिया के द्वारा अट्ठारहवां अंतर्राष्ट्रीय टेलीमेडिसिन सम्मेलन का आयोजन कहाँ पे किया जाएगा? तो ये आयोजन किया जा रहा है आपके कोच्चि केरल में, ठीक है। और किसके द्वारा किया जा रहा है? तो टेलीमेडिसिन सोसाइटी ऑफ इंडिया के द्वारा किया जा रहा है। इस सम्मेलन में जो आपके इसरो के वर्तमान में प्रमुख हैं एस सोमनाथ, इनको मुख्य अतिथि के रूप में इसमें इनवाइट किया गया है, ठीक है। तो अठारहवां टेलीमेडिसिन सम्मेलन कहाँ पे हो रहा है? तो ये हो रहा है आपके कोच्चि केरल में। हाल ही में किस टाइगर रिजर्व ने एलिफेंट एडॉप्शन प्रोग्राम शुरू किया है? तो एलिफेंट एडॉप्शन प्रोग्राम स्टार्ट किया गया है अन्नामलाई टाइगर रिजर्व के द्वारा, ठीक है। तो elephant adoption programme Annamalai tiger reserve ने स्टार्ट किया। खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का 2023 में जो है मेज़बानी कौन सा राज्य करेगा? तो खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2023 में ये उत्तर प्रदेश राज्य द्वारा इसकी मेज़बानी की जाएगी और उत्तर प्रदेश के चार शहरों में इसके खेल होंगे। कहाँ कहाँ पे? तो ये होंगे लखनऊ में, गोरखपुर, वाराणसी और नोएडा। तो चार शहरों में उत्तर प्रदेश के खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2023 जो है आयोजित किए जाएंगे। हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय कन्नड़ रत्न पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? तो कन्नड़ रत्न पुरस्कार प्रदान किया गया है आपके वाईकेसी वाडियार को। और वाईकेसी वाडियार जो हैं ये, ये आपके कर्नाटक के जो है शाही परिवार है उसके सदस्य हैं, ठीक है। वाई वाईकेसी वाडियार और इन्हें ही जो है अंतर्राष्ट्रीय कन्नड़ रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया। स्काई रूट एरोस्पेस कंपनी के द्वारा निर्मित भारत के पहले निजी तौर पर विकसित रॉकेट का क्या नाम है? तो ये आपका पहला आपका प्राइवेट तौर पर विकसित रॉकेट है, ठीक है ना। तो निजी तौर यानी कि प्राइवेट तौर पर तौर पर विकसित रॉकेट है ये। नाम इसका रखा गया है विक्रम एस, ठीक है ना। और किस कंपनी ने इसे बनाया है? तो स्काई रूट एरोस्पेस कंपनी ने बनाया है। तो ये इस कंपनी का नाम आपको याद रखना है। और ये भारत का पहला प्राइवेट के प्राइवेट जो है विकसित रॉकेट है। नाम इसका क्या है? विक्रम एस। दो से पाँच फरवरी 2023 तक राष्ट्रीय शीतकालीन खेलों का आयोजन कहाँ पर किया जाएगा? तो राष्ट्रीय शीतकालीन खेल जो है आपके 2023 में जो आयोजित किए जाएंगे वो आयोजित किए जाएंगे आपके ओली उत्तराखंड में, ठीक है ना। तो ओली उत्तराखंड में राष्ट्रीय शीतकालीन खेलों का आयोजन किया जाएगा। अगला है हमारा नवंबर 2022 में ICC cricket hall of fame में शामिल कौन से तीन खिलाड़ी जो है इसमें शामिल किए गए? तो आईसीसी हॉल ऑफ फेम में जो है अब तक 106 खिलाड़ी शामिल थे, अब तीन और खिलाड़ियों को शामिल किया गया है, ठीक है। तो ये कौन कौन से हैं? तो ये हैं आपके शिव नारायण चंद्रपाल जो कि कहाँ के हैं? तो ये वेस्ट इंडीज़ के हैं। और अब्दुल कादिर, अब्दुल कादिर आपके पाकिस्तान के खिलाड़ी हैं। शार्लोट एडवर्ड जो हैं ये इंग्लैंड के खिलाड़ी हैं, ठीक है ना। ये सभी आपके पूर्व खिलाड़ी हैं। तो इनको जो है आईसीसी के क्रिकेट हॉल ऑफ फेम में अभी हाल ही में शामिल किया गया नवंबर 2022 में। 21 से 30 नवंबर 2022 तक किस राज्य में संगाई महोत्सव जो है मनाया जाएगा? तो संगाई जो है, संगाई हिरण जो है ये आपके मणिपुर का क्या है, राष्ट्रीय पशु है, ठीक है ना। तो संगाई महोत्सव जो है ये मनाया जाएगा कहाँ पे? तो ये आपके मणिपुर में मनाया जाता है। बेली के एसफोर्ड मेडल से सम्मानित होने वाले भारत के पहले वैज्ञानिक कौन हैं? तो ये प्रथम भारतीय वैज्ञानिक हैं जिन जिन्हें जो है आपका बेली के एसफोर्ड मेडल प्रदान किया गया और इनका नाम है डॉक्टर सुभाष बाबू। ओके, अगला हमारा है कोप 27 के दौरान मैंग्रोव वनस्पतियों के संरक्षण के लिए मैंग्रोव अलायंस फॉर क्लाइमेट की शुरुआत की गई। तो याद रखिएगा, तो अभी आपका कोप 27 कहाँ पे हो रहा है? तो ये आपके मिस्र देश में हो रहा है और मिस्र के शर्म अल शेख में जो है इसका आयोजन किया जा रहा है, ठीक है। और इसमें एक अलायंस की जो है घोषणा की गई जो है आपका मैंग्रोव अलायंस फॉर क्लाइमेट, ठीक है। और इसमें कौन-कौन से देश शामिल हैं? तो इसमें आपके भारत, जापान, ऑस्ट्रेलिया, स्पेन और श्रीलंका देश जो है इसमें शामिल हैं मैंग्रोव अलायंस फॉर क्लाइमेट में, ठीक। तो इसकी स्थापना कब की गई? तो कोप 27 के दौरान की गई है। केंद्र केंद्रीय गृह मंत्री के द्वारा कितनी भाषाओं पर mother tongue survey of India report जारी की गई? तो मदर टंग यानी कि जो आपकी मातृभाषा होती है, अलग-अलग जगहों की जो है अलग-अलग भाषाएं होती हैं। तो ये जो है mother tongue survey of India कितनी भाषाओं के लिए जारी की गई? तो ये कुल 576 जो है मदर टंग्स के लिए जारी की गई है। शांति और विकास के लिए विश्व विज्ञान दिवस प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है? तो शांति और विकास के लिए विश्व विज्ञान दिवस प्रत्येक वर्ष आपके 10 नवंबर को मनाया जाता है, जबकि विश्व उपयोगिता दिवस भी आपका कब मनाया जाता है? तो विश्व उपयोगिता दिवस भी प्रत्येक वर्ष 10 नवंबर को मनाया जाता है। ओके, तो अभी हमने देखा जो है आज के महत्वपूर्ण Current Affairs को। अब हम लोग देखेंगे लास्ट सिक्स मंथ के इंपॉर्टेंट करंट इवेंट्स के रिवीजन को। हाल ही में किसे मनरेगा लोकपाल नियुक्त किया गया है? तो मनरेगा लोकपाल नियुक्त किया गया किसे? तो ये नियुक्त किया गया है एन जे ओझा को। ड्रोन नीति 2022 तैयार करने वाला देश का पहला राज्य कौन बन गया? तो ड्रोन नीति 2022 हिमाचल प्रदेश के द्वारा तैयार की गई है। जानवरों के लिए विकसित किए गए देश के पहले कोविड रोधी टीके का क्या नाम है? तो ये जानवरों के लिए विकसित किया गया है और इसका नाम क्या है? तो इसका नाम है एनोकोवैक्स और ये कोविड के लिए विकसित किया गया जानवरों के लिए। ओके, राष्ट्रीय जांच एजेंसी यानी कि नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी एनआईए के महानिदेशक वर्तमान में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये हैं आपके दिनकर गुप्ता, जो वर्तमान में एनआईए के महानिदेशक हैं। इंटेलिजेंस ब्यूरो के जो है महानिदेशक किसे बनाया गया? तो इंटेलिजेंस ब्यूरो के जो महानिदेशक हैं ये बनाए गए हैं तपन कुमार डेका, ठीक है। तो एनआईए के महानिदेशक दिनकर गुप्ता और इंटेलिजेंस ब्यूरो के महानिदेशक तपन कुमार डेका हैं। बाईसवें आईफा अवार्ड जो है अभी हाल ही में प्रदान किए गए थे और इसमें सर्वश्रेष्ठ फिल्म चुना गया था आईफा अवार्ड्स 2022 में शेर शाह को। सर्वश्रेष्ठ अभिनेता चुने गए थे विकी कौशल किस फिल्म के लिए? तो सरदार उधम सिंह फिल्म के लिए। सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री चुनी गई किस कृति सेनन और इन्हें जो है ये अवार्ड मिमी फिल्म के लिए दिया गया। जबकि सर्वश्रेष्ठ निर्देशक चुने गए थे विष्णुवर्धन और ये किस फिल्म के लिए? तो शेरशाह फिल्म के लिए, और शेरशाह फिल्म को ही सर्वश्रेष्ठ फिल्म भी चुना गया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमारा है, किस हवाई अड्डे ने स्काई ट्रैक्स वर्ल्ड एयरपोर्ट पुरस्कार 2022 में भारत और दक्षिण एशिया के सर्वश्रेष्ठ क्षेत्रीय हवाई अड्डे का खिताब जीता है? तो स्काई ट्रैक्स वर्ल्ड एयरपोर्ट पुरस्कार 2022 जो है इसमें जो है केम्पेगौड़ा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा जो कि आपके बेंगलुरु में स्थित है, इसे जो है सर्वश्रेष्ठ क्षेत्रीय हवाई अड्डे का जो है अवार्ड दिया गया, भारत और दक्षिण एशिया का सर्वश्रेष्ठ क्षेत्रीय हवाई अड्डा। जबकि कतर का जो आपका हमद अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है इसे विश्व का जो है सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डा बताया गया। अंतर्राष्ट्रीय भारोत्तोलन संघ का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो इंटरनेशनल वेट लिफ्टिंग फेडरेशन के अध्यक्ष हैं आपके मोहम्मद जलूद और किस देश के हैं? तो ये हैं आपके इराक के। भारत का पहला डिस्प्ले फैब किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? तो ये भारत का पहला डिस्प्ले फैब है जिसे स्थापित किया जाएगा आपके तेलंगाना राज्य में। भारत का पहला केंद्रीकृत एसी टर्मिनल कहाँ पर प्रारंभ किया जाएगा? तो केंद्रीकृत एसी टर्मिनल स्टार्ट किया जाएगा आपके बेंगलुरु कर्नाटक में। अभी जून महीने में आपके योग के विकास और संवर्धन के लिए जो है पुरस्कार दिए गए थे। कौन से पुरस्कार? तो ये थे आपके प्रधानमंत्री पुरस्कार 2022। तो आपको याद रखना है कि प्रधानमंत्री पुरस्कार 2022 किस लिए दिया जाता है? तो ये योग के विकास और संवर्धन में उत्कृष्ट योगदान के लिए दिया गया। और इसमें व्यक्तिगत रूप से किसे दिया गया? तो व्यक्तिगत रूप से लेह लद्दाख के श्री भिक्खु संघ सेना को, इसके अलावा ब्राज़ील के श्री मार्कस विनियस रोजो रोड्रिक्स, इन दोनों को जो है प्रधानमंत्री पुरस्कार दिया गया व्यक्तिगत श्रेणी में। जबकि संस्थागत श्रेणी की बात की जाए तो संस्थागत श्रेणी में the divine the divine life society जो कि उत्तराखंड की है, योग से संबंधित संस्था है, और ब्रिटिश व्हील ऑफ योग जो है ये यूनाइटेड किंगडम की संस्था है, इन्हें संस्थागत श्रेणी में प्रधानमंत्री पुरस्कार दिया गया योग के विकास के लिए। सोमालिया के नए प्रधानमंत्री किसे नियुक्त किया गया है? तो ये भी नई नियुक्तियां होती हैं आपके इंटरनेशनल, वो भी आपकी इंपॉर्टेंट होती हैं। तो सोमालिया के जो नए प्रधानमंत्री हैं ये हैं आपके हमजा अब्दी बर्रे, जबकि राष्ट्रपति कौन है? तो राष्ट्रपति हैं आपके हसन शेख मोहम्मद। कोलंबिया का नया राष्ट्रपति किसे चुना गया? तो कोलंबिया के जो नए राष्ट्रपति हैं वो हैं आपके गुस्तावो पेट्रो, और नाम ये इंपॉर्टेंट है, इसे आप याद रखेंगे।
भारत में टेनिस को बढ़ावा देने के लिए किस भारतीय को गोल्डन अचीवमेंट पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया? तो किस लिए दिया गया ये पुरस्कार? भारत में टेनिस को बढ़ावा देने के लिए गोल्डन अचीवमेंट पुरस्कार 2021 दिया गया आपके विजय अमृत राज को। चौथे खेलो इंडिया यूथ गेम्स आपके पंचकुला हरियाणा में आयोजित किए गए थे और इसमें प्रथम स्थान पे कौन रहा? तो प्रथम स्थान पे आपका हरियाणा ही रहा, जहाँ पे ये आयोजित किए गए थे। कुल एक सौ सैंतीस पदक जीते थे, जिसमें से आपके बावन जो है स्वर्ण पदक थे हरियाणा के द्वारा। द्वितीय स्थान पे कौन सा राज्य रहा खेलो इंडिया यूथ गेम्स में? तो ये रहा था आपका कर्नाटक, ठीक है ना। राष्ट्रीय एमएसएमई पुरस्कार 2022 में किस राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश को प्रथम पुरस्कार प्रदान किया गया? तो एमएसएमई जो है आपके लघु सूक्ष्म और मध्यम उद्यम मंत्रालय होता है। तो राष्ट्रीय एमएसएमई पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया ओडिशा राज्य को, ठीक है। दूसरे नंबर पे आपका बिहार था, तीसरे पे आपका हरियाणा राज्य था। तो आपको नंबर वन याद रखना है ओडिशा, राष्ट्रीय एमएसएमई पुरस्कार 2022। किस राज्य की सार्वजनिक परिवहन सेवा, जिसका नाम क्या है, मो बस, ठीक है ना। तो ये सार्वजनिक परिवहन सेवा मो बस को संयुक्त राष्ट्र के द्वारा लोक सेवा पुरस्कार दिया गया। तो संयुक्त राष्ट्र के द्वारा जो लोक सेवा पुरस्कार दिया गया, ये ओडिशा की जो है सार्वजनिक परिवहन सेवा है, जिसका नाम है मो बस, इसे संयुक्त राष्ट्र लोक सेवा पुरस्कार से सम्मानित किया गया। भारत के चौहत्तरवें ग्रैंड मास्टर कौन बन गए हैं? तो ये ग्रैंड मास्टर जो हाल ही के एक दो होते हैं, आपसे पूछे जाते हैं एग्जाम में। तो चौहत्तरवें ग्रैंड मास्टर हैं आपके राहुल श्रीवास्तव, तेलंगाना के थे ये। पचहत्तरवें ग्रैंड मास्टर कौन बने थे? तो पचहत्तरवें ग्रैंड मास्टर जो बने थे इनका नाम था वी, वी प्रणव। और छिहत्तरवें ग्रैंड मास्टर जो अभी लेटेस्ट में है ये हैं आपके प्रणव आनंद, ठीक है ना। जबकि आपकी लेटेस्ट जो आपकी महिला शतरंज ग्रैंड मास्टर हैं वो कौन है? तो ये आपकी तेईसवीं महिला शतरंज ग्रैंड मास्टर हैं। इनका नाम क्या है? तो इनका नाम है प्रियंका नुटक्की, ठीक है। तो प्रियंका नुटक्की ये आपकी तेईसवीं महिला शतरंज ग्रैंड मास्टर हैं, जबकि लेटेस्ट जो आपके ग्रैंड मास्टर हैं वो हैं आपके प्रणव आनंद, छिहत्तरवें ग्रैंड मास्टर। किस राज्य में डाक विभाग ने पहली बार ड्रोन का उपयोग करके मेल डिलीवर किया? तो ड्रोन के द्वारा मेल डिलीवर किया गया डाक विभाग के द्वारा कहाँ पे? तो ये किया गया है कच्छ जिला गुजरात में। विश्व स्वास्थ्य संगठन वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन द्वारा किस राज्य को विश्व तंबाकू निषेध दिवस पुरस्कार 2022 प्रदान किया गया? तो विश्व तंबाकू निषेध दिवस पुरस्कार ये दिया गया आपके झारखंड राज्य को, और किसके द्वारा? तो विश्व स्वास्थ्य संगठन के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, जून 2022 में किस राज्य ने राष्ट्रीय बधिर क्रिकेट संघ द्वारा आयोजित पहली बार ये आयोजित किया गया था अंडर 19 टी ट्वेंटी राष्ट्रीय क्रिकेट चैंपियनशिप, और इसमें बधिर लोग शामिल थे, यानी कि जो आपके बोल नहीं सकते, सुन नहीं सकते, इस तरह के लोग शामिल थे, ठीक है ना। तो ये इसमें जो है आपके आंध्र प्रदेश जो है पहले स्थान पे रहा, और उपविजेता कौन रहा? तो उपविजेता आपका गुजरात रहा, ठीक है।
तो ये हमारे जो है Current Events के रिवीजन थे लास्ट सिक्स मंथ के। तो आइए अब देखते हैं Static GK के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को। पहले हम दे, देखते हैं अटल इनोवेशन मिशन के बारे में। इसकी स्थापना जो है कब हुई थी? तो इसकी स्थापना नीति आयोग के द्वारा की गई थी और वर्ष 2016 में इसकी स्थापना की गई थी अटल इनोवेशन मिशन की। इसका उद्देश्य क्या है? तो इसका उद्देश्य उद्यमिता और नवाचार को बढ़ावा देना है, ठीक है। तो उद्यमिता और नवाचार को बढ़ावा देने के लिए अटल इनोवेशन मिशन की स्थापना की गई नीति आयोग के द्वारा कब? वर्ष 2016 में। और वर्तमान में इसके निदेशक कौन है? तो इसके निदेशक जो वर्तमान में है इनका नाम है चिंतन वैष्णव, ठीक है ना, ये भी आप याद रखेंगे। अब देखते हैं हम लोग कुछ प्रमुख घास के मैदान की किस देश में किस घास के मैदान को क्या कहा जाता है। तो ये आपके ऑस्ट्रेलिया में जो घास के मैदान है इन्हें बोला जाता है डाउन्स, जबकि लानोज जो है ये वेनेजुएला में घास के मैदान है। प्रेयरीज कहाँ के घास के मैदान है? तो उत्तरी अमेरिका में जो घास के मैदान है इनको प्रेयरीज कहा जाता है। अर्जेंटीना में आपके ठंडे घास के मैदान है इन्हें कहा क्या, क्या कहा जाता है? तो ये आपके हैं शीतोष्ण घास के मैदान, इन्हें पंपास कहा जाता है, ठीक है। पूर्वी अफ्रीका की बात की जाए तो पूर्वी अफ्रीका में आपके सवाना घास के मैदान पाए जाते हैं, जबकि आपके कैंपोस जो घास के मैदान हैं ये आपके ब्राज़ील देश में पाए जाते हैं, कैंपोस घास के मैदान। अगला हमारा है कैंटरबरी। तो कैंटरबरी ये न्यूजीलैंड में घास के मैदानों को कहा जाता है। सेलवास घास के मैदान आपके अमेजन जो है घाटी में पाए जाते हैं, अमेजन बेसिन में। स्टेपीज कहाँ पाए जाते हैं? तो स्टेपीज आपके यूरोप और एशिया के क्षेत्रों में पाए जाते हैं, ठीक है ना। तो यूरेशिया में इसीलिए यहाँ पे लिखा है। दक्षिण अफ्रीका में आपके पार्कलैंड और वेल्ड्स ये दोनों आपके दक्षिण अफ्रीका में पाए जाते हैं, जबकि पुस्ताज जो घास के मैदान हैं ये किस देश में होते हैं? तो ये आपके हंगरी में जो घास के मैदान होते हैं इनको पुस्ताज कहा जाता है। भारत में सर्वाधिक मैंग्रोव वनस्पति वाला राज्य अगर पूछ लिया जाए तो सर्वाधिक मैंग्रोव वनस्पति है आपके पश्चिम बंगाल राज्य में, ठीक है। भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2021 के अनुसार मैंग्रोव वनस्पति में कितने वर्ग किलोमीटर की वृद्धि देखी गई है? तो मैंग्रोव वनस्पति में 17 वर्ग किलोमीटर की जो है कुल वृद्धि हुई है, ठीक है। सर्वाधिक मैंग्रोव वनस्पति वाला राज्य आपका पश्चिम बंगाल। और विश्व का जो सबसे बड़ा मैंग्रोव वनस्पति क्षेत्र है यह भी आपके पश्चिम बंगाल में ही जो आपका सुंदरबन है, ठीक है ना, ये मैंग्रोव वनस्पति का क्षेत्र है और यही जो है आपका विश्व का सबसे बड़ा जो है मैंग्रोव वनस्पति क्षेत्र है। मैंग्रोव से संबंधित एक एक और बात याद रखना कि जो मैंग्रोव वनस्पतियाँ होती हैं ये आपके खारे पानी में ही जो है उगती हैं, ओके। संविधान द्वारा मान्यता प्राप्त भाषाओं का उल्लेख ये किस अनुसूची में है? तो संविधान में जो भाषाओं की बात की गई है ये संविधान की आठवीं अनुसूची में की गई है। जब मूल संविधान आपका लागू हुआ था सबसे पहले तो उस समय आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाएं शामिल थी? तो उस समय कुल चौदह भाषाएं थीं। लेकिन वर्तमान में अगर पूछा जाए कि वर्तमान में जो है आठवीं अनुसूची में कुल कितनी भाषाएं हैं तो कुल आपकी बाईस भाषाएं हैं, ठीक है। आपसे अनुसूची पूछी जाती तो याद रखिएगा भाषा से संबंधित जो अनुसूची है वो आपकी आठवीं अनुसूची है।
किस महाद्वीप से तीनों महत्वपूर्ण अक्षांश रेखाएं, जो कि आपकी कर्क रेखा, भूमध्य रेखा और मकर रेखा है, ये तीन आपकी महत्वपूर्ण अक्षांश रेखाएं हैं, कर्क रेखा, भूमध्य रेखा, मकर रेखा। कौन महाद्वीप से ये तीनों ही आपकी गुजरती हैं? तो ये आपका अफ्रीका महाद्वीप है, जहाँ से ये तीनों अक्षांश रेखाएं गुजरती हैं। ठीक है। बुशमैन जनजाति किस मरुस्थल में पाई जाती है? तो बुशमैन जो जनजाति है ये कालाहारी मरुस्थल में पाई जाती है। कहाँ पे है ये? बोत्सवाना में है कालाहारी मरुस्थल। ठीक है ना। विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल अगर बात किया जाए तो ये है आपका सहारा मरुस्थल। और अगर मैं आपसे पूछ लूँ कि विश्व का सबसे शुष्क मरुस्थल कौन सा है, तो वो है आपका आटाकामा मरुस्थल। ठीक है ना। तो आटाकामा मरुस्थल सबसे शुष्क मरुस्थल है। और सबसे बड़ा मरुस्थल कौन है? तो ये आपका सहारा मरुस्थल है। किस महाद्वीप में एक भी मरुस्थल स्थित नहीं है? तो कौन सा महाद्वीप है जहाँ पे एक भी मरुस्थल नहीं है? तो ये आपका यूरोप महाद्वीप है, जहाँ पर एक भी मरुस्थल स्थित नहीं है। आसवान बांध किस नदी पर स्थित है? तो आसवान बांध जो है ये आपके नील नदी पर स्थित है आपका आसवान बांध। कौन सी नदी भूमध्य रेखा को दो बार काटती है? तो कांगो नदी जो है ये भूमध्य रेखा को दो बार काटती है। मकर रेखा को कौन सी नदी दो बार काटती है? तो लिम्पोपो जो नदी है ये मकर रेखा को दो बार काटती है, जबकि माही नदी जो है आपके भूमध्य कौन सी कर्क रेखा को दो बार काटती है। तो ये हमारे क्या थे? ये हमारे इंपॉर्टेंट Current Affairs, आज के Current Affairs और कुछ static GK के क्वेश्चंस थे। वीडियो आपको पसंद आया तो आप लाइक कर देंगे। वैसे यहाँ तक कोई देखता नहीं, ज़्यादा नहीं बोलूँगा। आपका अगर आप यहाँ तक देख रहे हैं तो वीडियो देखने के लिए धन्य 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 धन्य।